जय हिंद मेरे प्रिय विद्यार्थियों। तो स्वतंत्रता दिवस के इस उपलक्ष्य में एक ऐसा वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जो भारत में पर्यावरण की जो स्थिति है, Environmental Laws, एक पूरे वीडियो में सारी जर्नी कवर करा दूंगा। 1947 के बाद से पर्यावरण एक ऐसा मुद्दा बना है, वो भी जरूरी था। तो पर्यावरण के जो इश्यूज हैं, चाहे आप वाइल्ड लाइफ की बात कर लो, वन्य जीव की बात कर लो, बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता की बात कर लो, ठीक है, ई वेस्ट से बात कर लो, चाहे आप ओवरऑल जितने भी Environmental Laws हैं उनको सबके वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, चाहे टाइगर का कंजर्वेशन हो, सारे के सारे जितने भी हैं Environmental Laws एक जर्नी में मैंने इस वीडियो में कवर कर दिए हैं। मुझसे यदि आप पूछोगे कि सर आपके जीवन में एक ऐसा वीडियो आप बता दो हमें जो सबसे ज्यादा काम आ सकता है प्रीलिम्स मेंस एग्जामिनेशन में, तो आज मैं ये सबसे पहले वीडियो रिकमेंड करने वाला हूं, क्योंकि ये एक ऐसी जर्नी है। इसमें सबसे बड़ी बात ये, इस वीडियो का बेनिफिट मुझसे पूछोगे क्या है, तो मैं कहूंगा कि सबसे पहले तो एनवायरनमेंट में लॉज को लेके ये समझ आ जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि पढ़ना क्या क्या है, क्योंकि कई बार हमें आधे लॉज पता ही नहीं होते हैं और फिर उसका इस्तेमाल आप कभी ना तो मेंस में कर पाते हैं। तो इस एक वीडियो से आपको ये हमेशा काम आएगा, जब भी एग्जाम देने जाओगे इस वीडियो को देख जाना। मैं बता रहा हूं आपको, इतना कंटेंट आपको इसमें मिलने वाला है, सारे Environment Laws पूरे एक जर्नी में कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से क्या क्या परिवर्तन होकर और सीधे हम लोग पहुंचेंगे। हालांकि नाइनटीन सेवेंटीज के बाद एक बहुत बड़ा एक ड्रास्टिक चेंज हम लोग देखते हैं एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में, तो उस चीज से हम वहां से हम लोग चीजों को शुरू करेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ अब वो कह भी रहे थे बच्चे कि सर आपका बर्थडे बर्थडे पंद्रह तारीख को, तो पार्टी पार्टी कर रहे थे, तो मैंने कहा इस बार ज्ञानवर्धक पार्टी दी जाए प्रिय छात्रों को। तो भैया छात्र छात्राओं को जो है ये ज्ञानवर्धक पार्टी मिल रही है, तो आप सभी लोग इस पार्टी को स्वीकारें मेरी ओर से, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और बाकी तो अनअकैडमी पर ये Independence Day ऑफर है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है सारे सब्सक्रिप्शंस में। भैया ये कोड सबको मेरा पता है, S G Y T one zero, इसका आप इस्तेमाल करें और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से अपनी लर्निंग ले सकते हैं। आप यकीन मानिए आपकी यूपीएससी की तैयारी एक नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगी। सबसे पहले हमारी जो शुरुआत होगी वो होगी कि कैसे नाइनटीन फोर्टी सेवन से उन्नीस सौ सैंतालीस से लगाकर नाइनटीन सेवेंटी तक की मैं एक स्थिति आपको समझाऊंगा, ठीक है, ध्यान से सुनना। नाइनटीन फोर्टी सेवन से लगाकर नाइनटीन सेवेंटी तक, इसमें मैंने क्या लिखा है, मैंने एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन की बात करी है, मैंने इस समय कृषि के परिवर्तन की बात करी है कि मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि जो कृषि है उसके साथ विकास कैसे हुआ है। क्योंकि जब Independence मिला हमें तो ऐसी स्थिति थी कि भाई सबसे पहले तो स्टेट्स का रीऑर्गेनाइजेशन हो जाए, किसकी क्या जमीन है वो पहले लैंड रिफॉर्म्स हो जाए, नहीं तो ऐसे तो कौन किसकी अपनी जमीन कैसे किस पर नाम आने वाली थी। तो एक लैंड रिफॉर्म की स्थिति बन जाए, एग्रीकल्चर की स्थिति बहुत अच्छे से हो जाए, सब लोग जो है हंगर प्रॉब्लम, कभी खाने की समस्या ना हो, इस तरह के थॉट से ये करीब जो समय था नाइनटीन फोर्टी सेवन से नाइनटीन सेवेंटीज के बीच में ये रहा। भारत में ये वो समय था कि एक बहुत बड़ा एक ऐसी समस्या थी खाने की या हंगर प्रॉब्लम की या ग्रीन रेवोल्यूशन की जो शुरुआत हुई, आप कह सकते हो। तो इस फेज में इंडिया ने ऐसी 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 स्थिति भी देखी है कि हंगर प्रॉब्लम इतनी ज्यादा हो गई थी फेमाइंस को मिलाकर कि हमें यूएस से कई बार फूड एड को भी लेना पड़ा। यूएस से हमें, जो आपने सुनी भी होगी कहानी कि भैया वीट हमको लेना पड़ा, लेकिन वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं मिला। तो ये वो फेज रहा है इंडिया का कि एकदम निचले स्थिति में जाने के बाद और फिर से ग्रो किया है। तो ये वो फेज है इंडिया का जिससे हम हर दिन सीख सकते हैं। सर हुआ ये कि जब 1947 के पहले की स्थिति क्या थी, हम लोग एक्सपर्ट थे, मतलब अब सही बात है ना, अब ब्रिटिशर्स को आप देखोगे तो ब्रिटिशर्स ने हमें कॉटन लगाना सिखाया, ये करा वो करा, मतलब क्या कि भैया एक तरह से आर्टिफिशियल डिमांड क्रिएट कराई कि मजबूरन में हमें कॉटन लगाना पड़ रहा है क्योंकि वही रॉ मटेरियल बाहर जा रहा था। अब यदि पिछले सौ सालों से हमारे घरों में कॉटन की खेती कर रहे हैं तो कई बार हम देखेंगे कि एक्सपर्टीज जो होगा हमारा कॉटन में हो जाएगा, फूड क्रॉप उतना बेहतर ध्यान ही नहीं दे पाए। तो 1947 के बाद सबसे बड़ा चैलेंज था कि फूड क्रॉप्स जो हमारे एक तरह से खाद्यान्न है उन पर कौन ध्यान देगा, तो उसको बढ़ावा देना। साथ में जनसंख्या विस्फोट काफी ज्यादा हुई, जनसंख्या बढ़ी है 1947 के बाद, इसलिए बढ़ी क्योंकि हमने हेल्थ फैसिलिटी देना शुरू किया। हेल्थ फैसिलिटी के चलते जो पहले रैंडम मृत्यु दर फ्लक्चुएट करता था, मृत्यु हो जाती थी बीमारियों से, अब वैक्सीनेशन वगैरह आया बीमारियां ठीक होने लगी, तो लोगों की जो मृत्यु दर है, डेथ रेट, जब डेथ रेट कम हुआ तो लोग ज्यादा जीने लगे। एक तो वो एडिशन हो गया और अवेयरनेस इतनी ज्यादा नहीं थी तो बर्थ रेट ऑलरेडी ज्यादा थे, तो जन्म की दर भी ज्यादा, मृत्यु दर भी कम। क्यों? क्योंकि हेल्थ फैसिलिटी बढ़िया हो गई तो जनसंख्या विस्फोट हुआ। अब खाने वाले लोग बहुत हुए लेकिन कृषि उतने बेहतर परिस्थिति नहीं। तो सबसे बड़ा जो चैलेंज जिसको हम कह सकते हैं वो था ग्रीन रेवोल्यूशन को अप्लाई करना, क्योंकि ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति ऐसी स्थिति में था कि जब बहुत ज्यादा डिमांड हो चुकी थी सर फूड ग्रेन्स की, क्योंकि जनसंख्या भी बढ़ गई, हमारे पास उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है। सेकंड फाइव ईयर प्लान में हमने इंडस्ट्रीज पे फोकस किया, ठीक है, 1959 की बात है, क्योंकि ये बात भी सही थी कि इंडस्ट्री जरूरी थी। कारण कारण ये था कि आप कह सकते हो कि इंडस्ट्रीज को लगाना मतलब आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज को यदि आप नहीं लगाओगे तो बाकी इंडस्ट्री कैसे ग्रो करेगी। आज आपको हॉस्पिटल बनाना है, आज आपको स्कूल्स बनाने हैं, आज आपको रोड्स बनाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, सर आपको लोहा चाहिए। उस लोहे के लिए कम से कम हमें आयरन स्टील इंडस्ट्री को लगाना पड़ा, लेकिन उस iron and steel industry economic development के चलते हमने एग्रीकल्चर को कहीं ना कहीं थोड़े दिनों के लिए इग्नोर कर दिया, और उसी इग्नोरेंस के कारण आप देखते हैं कि एकदम से तब तक आ, कुछ वॉर वगैरह भी हुए हैं, कुछ फेमाइन भी हुआ है, उसके चलते बहुत ज्यादा स्थिति गड़बड़ा गई। उसी के चलते फिर हम कहते हैं कि जो एम एस स्वामीनाथन जी को याद करते हैं कि भैया उनके द्वारा जो हाइब्रिड वेराइटी सीड्स आए, और फिर हम कहते हैं कि ये ग्रीन रेवोल्यूशन हो गया। नहीं, मेरी नज़रों में सिर्फ सीड्स को डेवलप करना ही ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं हुआ, उस सीड को बेहतर लगाने योग्य बनाना, खेती में मैकेनाइजेशन देना, पानी की व्यवस्था कराना, ट्यूबवेल की व्यवस्था कराना, इलेक्ट्रिसिटी कराना, उस इलेक्ट्रिसिटी से एक तरह से आप कह सकते हो पंपिंग सेट प्रोवाइड कराना, फिर और उसके बाद में जब बीच में खाद या फर्टिलाइजर को प्रोवाइड कराना, उस इंडस्ट्री पे भी ध्यान देना, साथ में जब वो फसल लग जाएगी अपने आप में तो उसको हार्वेस्ट करना, हार्वेस्टिंग के लिए व्यवस्था चाहिए, उसको खेतों से मंडी तक ले जाने के लिए, मार्केट तक ले जाने के लिए रोड्स की अवेलेबिलिटी चाहिए, मतलब रोड भी चाहिए, बिजली भी चाहिए, सारी व्यवस्था कराना, तब जाकर ग्रीन रेवोल्यूशन अप्लाई हुआ है। तो इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन में सिर्फ हाइब्रिड सीड वेराइटी नहीं आई है, साथ में ओवरऑल रूरल डेवलपमेंट पे भी फोकस किया गया। तो ये वो टाइम रहा है 1947 से 1970, जहां पे ग्रीन रेवोल्यूशन में, हरित क्रांति में सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि हमने फसलों को अच्छा कर लिया, खाद्यान्न, हमने भूख मिटा ली, नहीं, हमने बहुत बड़े स्तर पर बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं भारत के जहां पर हमने रूरल एक तरह से डेवलपमेंट पर भी काम किया। तो ये वो टाइम था सर। और सही बात है कि जब ऐसी स्थिति से कोई देश गुजर रहा हो कि खाने में भी बड़ी समस्या थी, फूड ग्रेन्स की भी समस्या थी, तो आप सोचिए कि एनवायरनमेंट में इतना ज्यादा कैसे ध्यान दो, दे पाओगे आप। भाई सीधी सी कहानी है, पेट भरा है तो सोचूंगा मैं, अभी तो पेट खाली है तो सबसे पहले तो पेट कैसे भरेगा इसके बारे में सोचना होगा। तो उस समय हम कोई दोष भी नहीं दे सकते कि ऐसी स्थिति क्यों बनी, इन्होंने ये क्यों किया। लेकिन मेरे हिसाब से बात आपको समझ आ गई होगी कि 1947 से 1970s में सबसे ज्यादा यदि बात हुई है तो ग्रीन रेवोल्यूशन की, हरित क्रांति। क्यों? क्योंकि सर सबसे पहले जो बेसिक नीड थी कि हंगर प्रॉब्लम थी। हालांकि आज का ग्रीन रेवोल्यूशन जो फिर से हमें लाने की जरूरत है वो लोगों के पेट भरने की नहीं है, खाना तो मिल गया सर, लेकिन अब समस्या क्या है? अब समस्या हिडन हंगर की है, छुपी हुई भूख की है। सर ये हिडन हंगर क्या होता है? अरे सर हिडन हंगर का मतलब यह है कि आज के टाइम पे पेट तो भरा है लेकिन न्यूट्रिशन की अवेलेबिलिटी नहीं है, मतलब प्रोटीन की कमी है सर। तो हमने, क्योंकि कई बार ग्रीन रेवोल्यूशन को देखोगे तो एक तरह से क्रॉप डिस्पैरिटी दिखाई है इसने, मतलब ये एक तरह से आप कह सकते हो कि उसमें सिर्फ वीट और आप ज्यादा से ज्यादा क्या कहोगे राइस की बात की गई है, पैडी कल्टीवेशन की बात की है, पल्सेस की कहीं बात नहीं थी। तो धीरे धीरे पूरे स्ट्रक्चर में, पूरे सालों में आप देखते हो कि प्रोटीन की मात्रा कम होती चली गई। तो आज हंगर नहीं है, हिडन हंगर है, छुपी हुई भूख है, और वो भी प्रोटीन की। इसलिए मिलेट्स को बढ़ावा देना, इसीलिए पल्सेस को बढ़ावा देना, आगे की इस आप जर्नी को हमेशा पढ़ते हो न्यूज़पेपर में, तो आई थिंक मेरी बात आपको समझ आ रही होगी। लेकिन 1970s के बाद जब एग्रीकल्चर ये सारा सिस्टम थोड़ा स्टेबल होने लगा, तब थोड़ा थोड़ा ध्यान जो है हमारा एनवायरनमेंट की तरफ भी गया। लेकिन सर ऐसी क्या चीज थी कि जिसके बाद एनवायरनमेंट की प्रोसेस या पर्यावरण लॉ के जो संबंधित लॉ थे वो बड़ी तेजी से आने लगे? तो इसका मैं यही कहूंगा कि एक्चुअल में 1970s ये वो साल रहा है, इसमें मैं कहूंगा कि सबको याद रखना है 1972 का साल।
मतलब एनवायरमेंट एज अ प्रोटेक्शन की कोई बात कर रहा हो तो 1972 को सबसे पहले आप याद रखेंगे, क्योंकि 1972 आप मान के चलना ये वो साल रहा है स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस मतलब ये दुनिया में एक ऐसी कॉन्फ्रेंस थी जहां पे वर्ल्ड लीडर्स इकट्ठे हुए और सबसे पहले पर्यावरण की बात की गई थी, क्योंकि ओजोन का डिस्ट्रक्शन होना, ओजोन से बनने वाली जो मतलब ओजोन होल की जो बातें होने लगी थी धीरे धीरे, पहली बार आप एक तरह से रशिया, यूएस ऐसे लोगों, ऐसे देशों को एक साथ किसी एक मंच पे एक एक थॉट के लिए बैठते हुए देख पा रहे थे। तो 1970 तक लोगों को पता लग गया था कि अब पर्यावरण की समस्याएं शुरू हो गई हैं। भारत में ये तो बात हुई वैश्विक लेवल पे, भारत में यदि आप आओगे तो उस समय क्या चीज देख रहे हो? उस समय आप ये देख रहे थे कि भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विभाग के अंतर्गत यदि आप देखोगे तो हम लोगों ने National Council for Environmental Policy and Planning under the Department of Science and Technology, मतलब हमने काउंसिल बना दिया था एनवायरमेंट पॉलिसी एंड प्लानिंग का। तो सबसे पहले हम ये कह सकते हैं कि 1972 से स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस के बाद कुछ असर हुआ भारत में, तो एक स्थिति ये थी कि हमने सबसे पहले विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत राष्ट्रीय पर्यावरण नीति और योजना परिषद बनाया। मैं आपसे क्या कह रहा हूं, इनकी डिटेल नेक्स्ट लेवल या नेक्स्ट स्टेज की बात है। बात है मेन कि हमें पहले तो पता हो कि क्या हुआ था। तो ये एक हमने परिषद, एक काउंसिल बनाया है, जिस काउंसिल के तहत हम एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि हमने जो एनवायरमेंट से संबंधित जो भी समस्या है उससे संबंधित कुछ पॉलिसीज पर काम करना शुरू किया सबसे पहले। तो होप कि मेरी बात आपको समझ आ रही होगी। 1972 ये वो साल शुरू हो चुका था। इसी के चलते सबसे पहला हमारा ध्यान गया है एनवायरमेंटल जो कॉन्शियसनेस है, कि जो चेतना का जागरण जिसको हम कह सकते हैं, उसमें वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से कहानी को शुरू करते हैं हम लोग। 1972 वाइल्ड लाइफ, हालांकि इसके पहले इसका भी इतिहास है कि फॉरेस्ट जो एक्ट था हमारा पुराना, तो उसके तहत थोड़ी बहुत हंटिंग वगैरह ये सारी चीजों में पेनल्टी वगैरह के प्रावधान थे, लेकिन हम उतने स्तर पे अभी भी वन्य जीवों को या वन्य जीवों का संरक्षण नहीं कर पा रहे थे। सो आप मान के चलना कि ये पहला जनरल लॉ लेकर आए, हमने शेड्यूल्स बनाए और उन शेड्यूल्स में अलग अलग एनिमल्स को रखा कि भैया, और पेनाल्टी की प्रावधान रखे, और साथ ही साथ हमने national board for wild life, आगे जाके वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड आप कह सकते हो, आगे जाकर सेंट्रल जू अथॉरिटी कह सकते हो, वाइल्ड लाइफ क्राइम, ये चारों जो हैं ये डायरेक्ट प्रीलिम्स में आने लायक क्वेश्चन है सर, इसके तहत स्थापित हुए अलग अलग ईयर्स में। वो तो आगे जैसी जैसी जरूरत पड़ती गई इसके हिसाब से फिर हमने इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, मतलब सबसे पहले वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, देखो कनेक्शन देखना, स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस, फिर एनवायरमेंटल पॉलिसी, फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया ताकि हम वन्य जीवों का एटलीस्ट संरक्षण कर सकें। इसी बीच इसी बीच हम कह सकते हैं कि भारत में ऐसे मूवमेंट्स हुए हैं, इतिहास सरगवाह है कि जब सरकार नहीं सुनेगी तो जनता जो है सामने आएगी। जी हाँ, तो ऐसे मूवमेंट्स, ऐसे आंदोलन हमेशा हुए हैं कि फिर सरकार को और सोचना पड़ा है और बेहतर नई दिशा में एक नई नई चीजें करना पड़ा। चिपको आंदोलन, जी हाँ, सुंदरलाल बहुगुणा जी, जी हाँ, आस्क्ड वुमेन कि भैया आप जो है एक आंदोलन की स्थिति जो है आपको एक तरह से ये लेकर आना पड़ेगा ताकि, और आंदोलन का मतलब क्या कि जागरूकता, जागरूकता बढ़ाना सर, सीधी बात, जो चीज नहीं देख पा रहे हैं उसे दिखाना। जी हाँ, तो वही चीज हमें मालूम है कि जो पेड़ थे, पेड़ों से जो है एक तरह से आप कह सकते हो कि विमेन का रोल था यहाँ पर, पेड़ों से जो एक तरह से आप आ, जो trees and hug the trunks to prevent timber contractors, कि भाई कैसे वनों को वन मतलब काफी ज्यादा बड़े स्तर पर जो है डिफॉरेस्टेशन हो रहा था, तो उस चीज को थोड़ा सा रोकने के लिए आपको याद होगा चमोली वाला जो क्षेत्र था, Tehri Garhwal district of Uttarakhand specially, वहां पर तो चिपको आंदोलन डायरेक्ट सवाल आ जाता है यहां से, 1973 की बात है। तो यहां पर हमें यहां एक सीख देखने को मिलती है कि आज भी वेमेन पार्टिसिपेशन का कितना बड़ा रोल है, क्योंकि कई बार वेमेन, अब जैसे इस आंदोलन से हमें ये सीखने को मिलता है कि वेमेन का पार्टिसिपेशन किसी भी चीज की अवेयरनेस को और बेहतर बढ़ाएगा सर। जी हाँ, और बेहतर रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। सोशल फॉरेस्ट्री जैसी चीज कई बार फेल होती हुई हमें इसीलिए बस दिखाई देती है कि वेमेन का जो पार्टिसिपेशन है कई बार कम देखा जाता है उसमें। तो चिपको आंदोलन की बात थी। साथ ही साथ अब बात आती है 1974 की। उम्मीद है कि आपको ईयर भी थोड़े थोड़े याद आ रहे होंगे, 72, 73। मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगा, ये आपको Telegram Channel जो है आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ अब बात करेंगे वाटर प्रिवेंशन एक्ट की सर, कि भैया आप जल सबसे बड़ी समस्या, चलो ठीक है पेड़ पौधों को काटने से जो हमने देखा कि चिपको मूवमेंट की बात हुई, अब बात आने लगी थी कि इन उद्योगों के कारण पानी की जो समस्या थी, पानी की अवेलेबिलिटी तो है, वाटर अबेंडेंस का आज इशू नहीं है, पर पानी है लेकिन वो स्वच्छ नहीं है, तो पोल्यूशन की समस्या, तो 1974। और मैं हमेशा कहता हूं याद रखना कि वाटर प्रिवेंशन के साथ पोल्यूशन को जब आप बात करेंगे, मतलब इस एक्ट को हमेशा मेंशन करना है वाटर प्रॉब्लम्स के क्वेश्चंस में। और जो प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण की आप बात करते हैं, इसी एक्ट के तहत हमने सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की स्थापना की गई, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, ठीक है, याद रखना सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की स्थापना हुई है सर। तो हमने पानी की बात करी, Chipko movement, wild life protection act. Now coming to the 1978 silent valley movement. Silent valley movement मतलब सीधी सी कहानी, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये कुंतीपुजा रिवर पर, जी हाँ, उससे संबंधित ये आंदोलन था सर। पलक्कड़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला हमेशा याद रखा जाता है क्योंकि वहां के एवरग्रीन फॉरेस्ट खतरे में थे।
सो नदी भी याद रख सकते हो आप। तो एक अब आप देखो ना कि पर्यावरण के चलते सरकार ने भी बहुत ज्यादा इनिशिएटिव्स लेते रहे और साथ में जहां पर चीजें नहीं सुनी जा रही थी वहां पे आंदोलन कर कर हमें कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाते हैं। होप कि मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। Now coming to the next part, ठीक है, कि अब आते हैं हम लोग 1980 में। अब आप यहां तक तो समझ ही गए हो कि 72 वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, फिर हम चिपको मूवमेंट पे आ गए, चिपको मूवमेंट का वाटर प्रिवेंशन, फिर उसके बाद में साइलेंट वैली। इसके बाद में अब यहां पर हम आएंगे द फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट, वन संरक्षण अधिनियम। अब फॉरेस्ट कंजर्वेशन, अब नाम से समझ में आ रहा है कि अब हम सिर्फ देखो क्या होता है ना कि इन जनरल चीजें कई बार वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन हमने तो कर लिया, वन्य जीवों की बात कर ली, फॉरेस्ट की बात क्यों करेंगे? क्योंकि अब आप चिपको का आंदोलन आप देखो तो कुछ असर होता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे कनेक्शन आप थोड़ा सा बनाएंगे तो याद रहेगा कि ये फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, ये याद रखना किसके बाद आया है। जी हाँ, इसके बाद आए चिपको आंदोलन और साथ ही साथ जो बड़ा रैपिड डिप्लीशन होने लगा था इंडिया के फॉरेस्ट का, उसके बाद ये चीज अपने को देखने को मिली। तो आप देखना फॉरेस्ट बच गए हमारे इस एक्ट से 1980 से, पानी की व्यवस्था हमने करी ली थी इसके पहले वाले में, पानी की व्यवस्था को देख लो हमने 1974 में कर ली। उसके बाद में फिर क्या हुआ, आप खुद भी सोचिए आराम से कि जब आपने पानी की व्यवस्था कर ली सर, पानी के साथ में आपने फॉरेस्ट की बात हो गई, वन्य जीवों की बात हो गई, तो फाइनली हमें किस में आना पड़ा, एयर पॉल्यूशन में। अब क्या बचा, एयर पॉल्यूशन बचा। फिर से याद करो जरा, याद भी करना है अपने को, 1972 में वाइल्ड लाइफ वन्य जीवों को, उसके बाद में 73 में हमें कहां आना है, चिपको मूवमेंट, 74 में वाटर प्रिवेंशन, 74 के बाद में फिर 78 में हम साइलेंट वैली पे आ जाएंगे। ठीक है, इसको एक एक बार साथ में लिखते चलो ब्लैंक पेज पे भले ही। जी हाँ, देखो भैया वीडियो थोड़ी देर में ऐसा लगेगा कि बहुत हैवी हो रहा है, लेकिन मैंने कहा है यही तो सच्चाई है जीवन की, यही तो अपने मन को समझाना है कि भैया थोड़ी देर और रुक और अच्छे से पढ़ और आगे बढ़। जी हाँ, तो उसके बाद में फॉरेस्ट का कंजर्वेशन हुआ, इसके बाद में हम एयर पॉल्यूशन एक्ट पे आ जाते हैं। सही बात है, पानी का ध्यान रखा हमने, एयर पॉल्यूशन का कौन ध्यान देगा, तो वायु प्रदूषण, इसमें हमने स्टेट और जो सेंट्रल कंट्रोल बोर्ड्स बनाए ताकि एयर पॉल्यूशन का मॉनिटर कर सकें। जो आज भी आज भी आप एयर पॉल्यूशन के जो अलग अलग एक तरह से आप कह सकते हो एयर क्वालिटी इंडेक्स वगैरह देखते हो, ये सब इनके तहत ही आया है सर। इसके बाद में फिर 1983 में फिर से एक मूवमेंट शुरू होता है भारत में, अपिको मूवमेंट, और ये एपिको मूवमेंट जो है इंस्पायर्ड बाय चिपको। जी हाँ, पांडुरंग जी जो हेगड़े हैं उनके द्वारा आपको देखने को मिलेगा। यहां जाना पड़ेगा आपको शिमोगा और कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट, उत्तर कन्नड़ डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक में। और क्यों हुआ ये, सिंपल सी कहानी है कि जो फॉरेस्ट फॉरेस्ट वाले क्षेत्रों को कट कर देना और वहां पे जो पुराने एंशिएंट लाइवलीहुड जो लोग रह रहे थे उनको विस्थापित करने के कारण ये फिर से एक मूवमेंट खड़ा हुआ। मतलब पर्यावरण को संरक्षण करने के लिए कल को मूवमेंट का भी आज मेंस का क्वेश्चन आ जाएगा, तो आपके पास तीन एग्जाम्पल आज सेट कर दिए मैंने कि एक एपिको मूवमेंट मत भूलना, साइलेंट वैली मत भूलना 1978 का, चिपको मूवमेंट 1973 का अपने को बिल्कुल भी नहीं भूलना है। ठीक है, आई बात समझ में यहां तक। इसके बाद में अब आगे चलेंगे हम लोग। <coughs> इसके बाद में हालांकि मान लो एपिको मूवमेंट नाम नहीं याद आया तो कम से कम पांडुरंग हेगड़े जी को याद रखना है हमने को, ठीक है। उसका जो चिपको मूवमेंट में भी सुंदरलाल बहुगुणा को भी याद रख सकते हैं आप। तो ऐसे जो है थोड़ा सा दो तीन नाम तो कम से कम याद रख के चलना। बाय द वे मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से एटलीस्ट ऐसे टॉपिक्स बता दिए हैं कि कभी खुद भी सर्च करोगे इनके बारे में तो एटलीस्ट टॉपिक तो कई बार याद ही नहीं आते हमें कि पढ़ना क्या है। सब कुछ सही चल रहा था सर, एयर पोल्यूशन की बात हो गई, वाटर की बात हो गई, सब कुछ सही था। अब बात आती है भोपाल गैस ट्रेजेडी की। ये एक ऐसा त्रासदी का भाग रहा है भारत के इतिहास में जहां आप कह सकते हो कि भारत नहीं सिर्फ पूरे दुनिया की जिसने आंखें खोल दी, आप कह सकते हो कि one of the world's worst disasters में आज इनकी गिनती होती है। कई लोग सुबह देख ही नहीं पाए थे सर। तो ये वो ऐसा टाइम रहा है भोपाल गैस ट्रेजेडी का कि एटीज़ का टाइम, मतलब आप देखेंगे तो हमेशा जो है अपने आप में एक ऐसी स्थिति को बनाई है जिसमें बाय द वे आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि वो कौन सी गैस थी भोपाल गैस ट्रेजेडी में जो, और कई बार स्टेट पीसीएस में इसके क्वेश्चन आपको जो है देखने को मिलेगा। तो ये 84 वाला ईयर जो है हमेशा याद रखना, क्योंकि इस डिज़ास्टर ने सारी दुनिया की ऐसी आंखें खोली कि इसके बाद आ, कुछ रिसर्च पेपर भी ऐसे बहुत सामने आए। अच्छा, 85 का वो टाइम ये भी आ गया था कि जब ओजोन होल का पक्का पता लग गया था कि भाई ओजोन होल जैसी स्थिति बन रही है। एक टाइगर वुड्स करके एक व्यक्ति जिनको याद रखा जाता है इसके लिए कई बार। तो इसके बाद हम देखेंगे कि एक बड़े ग्लोबल स्तर पर काफ़ी चीज़ें बदलने वाली है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि आईपीसीसी का बनना, ठीक है, हालांकि अभी हम भारत का पढ़ रहे हैं लेकिन इसके पैरेलल ग्लोबल चीज़ें भी चल रही थी। जो आईपीसीसी की आप रिपोर्ट पढ़ते हो ना, वो इसी के जस्ट कुछ सालों बाद ही जो है इसका फॉर्मेशन हुआ। आप ईयरली आप थोड़ा कनेक्शन बना पाएंगे। Now coming to the next part, 1985 Narmada Bachao Andolan. आज भी मेधा पाटकर जी, बाबा आमटे जी हाँ, along with the native tribes, जो काफ़ी बड़ा जो डैम्स वगैरह बन रहे थे नर्मदा नदी पे, उसके आधार पर जो है ये अपने आप में एक अवेयरनेस जो है वो क्रिएट की गई। उसके बाद में हालांकि डैम वैम तो बन गए थे, लेकिन बात वही थी ना कि अवेयरनेस को लेकर यदि किसी ने इतना आ गया है तो नर्मदा बचाओ आंदोलन, ये भी एक हम एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर एनवायरनमेंट को लेकर कभी मेंस में क्वेश्चन भी आ रहा है तो दोनों साइड वाला, सरकार की तरफ का भी आया तो हमारे पास काफी लॉज बन चुके हैं अब तक, और दूसरे साइड की अवेयरनेस को लेकर बात करें तो हमारे पास 3 से 4 आंदोलन ऐसे इकट्ठे हो गए हैं, ठीक है। होप कि मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। Now coming to the next part की जब ये भोपाल गैस लीक डिजास्टर हुआ था तो उसमें नॉर्मली जो भारत सरकार के द्वारा जो भी क्या क्लेम किसको कितना क्या मिलना उससे संबंधित भी एक एक्ट बनाया गया, ठीक है। 86 के बाद, जी हाँ, जब वो कॉन्फ्रेंस हुई एक और स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस, उसके बाद आप कह सकते हो कि भारत में क्या बदलाव हुआ इस गैस त्रासदी के बाद, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट की शुरुआत की गई सर 1986।
जी हाँ, तो इस चीज को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जो 1986 हम कहते हैं उसका कुछ ना कुछ सबसे बड़ा जो कनेक्शन है भोपाल गैस ट्रेजेडी से भी आप याद रख सकते हैं। 84, 86, बीच में 85 का थोड़ा सा आप याद रखना कि, अम, उस चीज़ का जो भी प्रोसेसिंग ऑफ क्लेम्स वगैरह था या जो भी एक्सक्लूसिव राइट्स एक तरह से देने चाहिए थे वहाँ के जो विक्टिम्स थे उनके लिए। उसके बाद उसके पहले वाली जो कहानी हमने देखी नर्मदा बचाओ आंदोलन को लेकर थी, ठीक है। आई थिंक ये मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। तो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, अब एज क्योंकि एनवायरमेंट एक ऐसा शब्द है ना कि इसमें फिर आप सब आ जाएंगे, जो कुछ चीज अलग अलग वाइल्ड लाइफ में नहीं कवर कर पा रहे हो आप इसमें नहीं, तो एनवायरमेंट वर्ड एक ऐसी चीज है कि आप ये कह सकते हो कि ओवरऑल एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत, <coughs> क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिसके तहत हम कोई प्रावधान कई बार नहीं लगा पाते, तो पर्यावरण को संरक्षण करने के लिए प्रॉपर एनवायरमेंटल ये चीज बनाई। साथ में जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी भी बनाई, उसके साथ में कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटी भी बनाई ताकि जो तटीय क्षेत्र हैं उनका भी हम लोग मैनेजमेंट वगैरह कर सकें। तो इस तरह के क्वेश्चन डायरेक्ट यहां से आ सकते हैं कि कौन किसकी तरह बनाए। साथ में माइनिंग वाला एस्पेक्ट था जो 1986 में अमेंड किया गया, 1957 का जो माइनिंग वाला एक्ट था उसको, तो यहाँ पर एक माइनिंग को लेकर कभी क्वेश्चन आता है तो एटलीस्ट आप लोग 1986 का याद रख सकते हैं, amendment to the mines and minerals regulation development और इस तरह। तो माइन को लेकर भी मैंने आपको बताया। फिर 1988 में फॉरेस्ट की कुछ पॉलिसी आई, ठीक है, जिसमें यह बताया कि एटलीस्ट 33% फॉरेस्ट जो है हमारे मैदानों के लिए होने चाहिए, हिल्स में 67% हिल्स में होने चाहिए। तो एक पॉलिसी के तहत, क्योंकि जब तक पॉलिसी नहीं बनाएंगे तो कई चीज बार हमें इंप्लीमेंटेशन की दिक्कत होती है, तो उस इंप्लीमेंटेशन को फॉरेस्ट मतलब एक क्राइटेरिया सेट किया कि भाई प्लेन एरिया से कम से कम 33% जो है फॉरेस्ट कवर हो और 67% जो है वो एक तरह से आप कह सकते हो कि फॉर द हिल्स हो। तो खैर यहां तक तो मेरी बात आपको सबको समझ आ गई होगी। Now coming to the next part, hope कि आप लिख रहे होंगे। मुझे मालूम है कंटेंट बड़ा एग्जॉस्टिव है सर, बनाने में 3-4 घंटे लग गए, अलग अलग जाकर जो है न्यूज़पेपर्स में कुछ कंटेंट था वो चीज़ मैंने यहाँ पर इकट्ठा किया, तो टाइम तो थोड़ा लगा, तो इसको बनाने में इतना जब टाइम लग गया है तो डेफिनेटली आपको नोट डाउन करने में भी टाइम लगेगा, बट हिम्मत मत हारो यार, थोड़ा सा 89 तक तो आई गए हम लोग। अब हजार्डस वेस्ट की बात थी, कई बार क्या होता है हम खतरनाक अपशिष्ट बना देते हैं, जैसे एग्रीकल्चर में भी यूज है, अब उसकी हैंडलिंग कई बार मान लीजिए थोड़ा सा इसको आप उधर भी न्यूक्लियर एनर्जी तक भी ले जा सकते हैं। It means that nuclear energy का मतलब ये हुआ कि न्यूक्लियर एनर्जी से मेरा मतलब यहाँ पर यह कि हानिकारक तत्व, ठीक है, जो कल को बहुत ज्यादा बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसमें एक चीज आप ये भी देखिए कि आ, कई बार क्या होता है किसी दूसरे देश से आ गए, ठीक है, उसका मैनेजमेंट नहीं हुआ, ठीक है, या आपके पास है तो उसकी हैंडलिंग ठीक से होनी चाहिए, नहीं तो कल को तो पता लगे कि जो है हैंडलिंग ठीक से नहीं कर पाए तो फिर नुकसान हो गए, खड़े हैं कि अब तो क्या होगा। तो इस चीज को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। तो हजार्डस वेस्ट जिसका मैनेजमेंट, प्रबंधन, ठीक है, और उसकी हैंडलिंग और ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने समय क्या ध्यान रखें आपको, तो इन चीज को डिजास्टर मैनेजमेंट में भी ये टॉपिक कनेक्ट हो सकता है। तो 1989 में इस चीज का भी है प्रावधान है। अरे मतलब कल को कोई खतरनाक जो अपशिष्ट है उससे संबंधित कोई क्वेश्चन आए, कोई कंटेंट आए, तो दिमाग में रखना एक एक्ट है भारत में। कुछ छात्र ऐसे जिन्हें ये भी नहीं शायद पता हो, तो भैया ध्यान रखें इस बात को, ठीक है। लेकिन नाइनटीन नाइंटीज़ में हम ये देख सकते हैं कि अगला अब जो दशक आने वाला है वो काफी बड़े स्तर पर प्रोटेक्टेड एरियाज और इन पे उन पे नेशनल पार्क, बहुत ज्यादा बड़े स्तर पर चीजें शुरुआत हुई हैं, जिसमें आप ये कह सकते हो कि जो टेहरी डैम बन रहा था रिवर भागीरथी पे, उस दौरान भी जो है सुंदरलाल बहुगुणा जी के द्वारा काफी ज्यादा मूवमेंट वगैरह कराए गए, पहले से जो चला आ रहा था। 1991 में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो चीज आई that is coastal regulation zone, तटीय विनियमन क्षेत्र, कोस्टल रीजन्स को <coughs> क्योंकि क्या हो रहा था, अब भारत आपको पता है आधे से ज्यादा ये क्षेत्र देखोगे आप तटीय क्षेत्र, अब यहाँ इतना निर्माण होगा, विकास होगा तो कैसे काम बनेगा सर। तो इन सब चीजों पे काम करने के लिए एक तरह से आप कह सकते हो कि कोस्टल रेगुलेशन जोन की भी शुरुआत की गई। इसमें क्या हुआ, इसमें आप सीधा सा मान के चलें कि ऐसे रेगुलेशन जोन्स हैं कि जिसके तहत कितने जो है कितने स्तर पर कितना कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, कितने किलोमीटर कितने मीटर तक की भाई 50 मीटर है, 200 मीटर है। तो ये हालांकि ये सब इसकी डिटेल हम अलग अलग से Topic-wise ही पढ़ सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं, बट एटलीस्ट ये आए दिन न्यूज़ में भी रहता है कि कोस्टल रेगुलेशन जोन में हम लोग ये देख रहे होते हैं कि कितना ज़्यादा आप कह सकते हो कि आ, हम लोग 500 मीटर तक या एक तरह से 100 मीटर तक, तो जो कोस्टल रेगुलेशन जोन की बात थी कि आप कितना कंस्ट्रक्शन जो है इसमें कर सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ज़्यादा ओवर कंस्ट्रक्शन से फिर वही प्रॉब्लम शुरू हो जाती है कोस्टल इरोजन की, कोस्टल पॉल्यूशन की, बहुत सारे, तो वो सब चीज़ ना हो, तो कोस्टल वर्ड भी कभी आए तो एटलीस्ट आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इस कॉन्टेंट का। Now coming to the next part, the environmental impact assessment. कई बार क्या होता है जो आकलन है ये, अब देखो एक एग्जांपल से आपको बताता हूं। जैसे मान लेते हैं कि कोई आपने आ, एक इंडस्ट्री ओपन कर दी, अब कर दी इंडस्ट्री ओपन, अब आपको बाद में पता लगता है कि यार एक किलोमीटर दूर तो जो है बहुत सारी आबादी है, यहाँ पे बहुत सारे लोग रह रहे हैं और उनको उस आवाज़ से, इंडस्ट्री की आवाज़ से, उसके धुएं से, उसके प्रदूषण से, उससे निकले रेडिएशन से बड़ी दिक्कत हो रही है। अब बनने के बाद खड़े हो गए हैं करके कि अरे अब तो बड़ी गलती हो गई साहब, तो क्यों ना मैं एक ऐसा सिस्टम लाऊं कि कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी उद्योग जब मुझे बनाना है तो पहले उसका एक आकलन हो जाए कि भैया उसकी एक पूरी ऑब्जर्वेशन, एक फाइल बन जाए कि आप उस क्षेत्र के हिसाब से जो चीज़ इंडस्ट्री बनाने जा रहे हो वहां पर एक प्रॉपर आकलन हो कि कितने स्तर का जो है यहाँ पे नॉइस पॉल्यूशन होना चाहिए, कितना जल प्रदूषण और ये सारी चीजें एक आकलन बनने से पहले की स्थिति। तो ये है वो environmental impact assessment, impact assessment की कितना प्रभाव पड़ेगा उस उद्योग से, उसका असेसमेंट। और वो असेसमेंट भी ऐसा नहीं कि सिर्फ बन गया, हर बार आपको हर छह महीने एक साल में जो है प्रावधान ऐसे रखे गए कि आपको फिर से रीसबमिट करनी है अपनी पूरी रिपोर्ट। तो ये एक ऐसा प्रावधान लाएगा जिससे हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो सही जगह पे हो। इसलिए देखना, to minimise the unfavourable impacts, unnecessary impacts. जैसे मान लीजिए कोई बड़ी आपने उद्योग खोल दिया और आवाज बहुत कर रहा है, वो वहां के लोग परेशान हो रहे हैं सर, फिर दिक्कत है। तो इस चीज को थोड़ा सा जो है ध्यान रखना। इसके बाद में फिर 1995 में एनवायरमेंटल ट्रिब्यूनल एक्ट आया, जिसमें थोड़ा सा आप कह सकते हो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव सॉल्यूशंस की बात की गई। इसके बाद में नेशनल एनवायरमेंट एपेलेट अथॉरिटी, आपको कह सकते हो कि पर्यावरण अपीलीय प्राधिकरण की स्थापना की, जहां पर आप कोई भी एक तरह से एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत ही हम कह सकते हैं कि जो स्थिति बनी थी, या आप ऐसा भी बोल सकते हो कि फॉर एग्जाम्पल कोई भी उद्योग है जहां पर लोकेट नहीं होना चाहिए था, वहां हो गया, तो वहां एटलीस्ट आप कम से कम एक अपील तो कर सकें, एक अपीलीय प्राधिकरण की स्थापना करने की स्थिति जो है यहाँ पर बनती है। तो खैर कहने का मतलब यह है कि इन्वायरमेंट के रिलेशन में सिर्फ एक्ट ही नहीं बने हैं, साथ में थोड़ा जुडिशियल का या जुडिशरी का भी जो है थोड़ा सा यहाँ पे एक न्याय व्यवस्था को भी जो है स्थापित करने का प्रयास किया गया है। तो एक ये बढ़िया से आप एग्जाम्पल यहाँ पर सेट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद में सर बायोमेडिकल वेस्ट से रिलेटेड हमारे पास एक प्रबंधन रहा है उसका, क्योंकि एक तो अभी हमने जो हजार्डस देख लिए, अब बायोमेडिकल वेस्ट स्पेशली जो हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन के द्वारा आप बात कर सकते हो, उनके प्रबंधन, उनका मैनेजमेंट की कोई गलत तरीके से इस्तेमाल ना कर ले। फिर आएंगे हम 1998 में जू पॉलिसी की बात करेंगे हम सर। जू पॉलिसी में सीधी कहानी है कि अब जू क्या है, जू एक तरह से ये भी कंजर्वेशन की व्यवस्था है, मतलब कौन से ऐसे जीव जंतु जो अपने हैबिटेट में बहुत कम रह गए हों या वहां पर अब बस उनका खतरा ऐसा है कि यदि वो चले गए तो फिर वहां से और कहीं नहीं मिलेंगे। तो कई बार हम इन सिटू ना करते हुए एक्स सिटू, मतलब बाहरी स्थान पर भी हम कंजर्वेशन कर सकते हैं। तो एक जू पॉलिसी आई, ठीक है। इसके बाद में आप कह सकते हो कि अब environment siting for industrial projects rule, इसके तहत हमने ये देखा कि कहां कहां पर जो है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के लिए site selection, siting, site selection कहां पर होना चाहिए, उसके हिसाब से एक लॉ बनाया गया, ठीक है। एक रूल नियम, एक तरह से नियम आएगा कि हर कहीं आप साइट को सिलेक्ट नहीं कर सकते कि यहां पर बनना चाहिए, नहीं, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है। अब 2000 से 2010 का जो युग था, आप मान के चलिए कि क्लाइमेट चेंज की बातें करने लगी। अब अब हम लोग इसके पहले एनवायरमेंट की बातें कर रहे थे, अब थोड़ा सा क्लाइमेट चेंज वाला एस्पेक्ट शुरू हो चुका है 2000, मतलब अब हम अगली सेंचुरी में आने वाले हैं सर, ठीक है। तो होप कि यहां तक मेरी बात आपको सबको समझ आ गई होगी। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे इसमें एक और 2000 में आपको याद रख सकते हो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ये एग्जाम में आ चुका है कई बार, इसके ईयर पूछ लेते हैं, तो 2000 में आप लोग याद रखें, क्योंकि जो म्यूनिसिपल जो सॉलिड वेस्ट है, मतलब शहरों में कलेक्शन करना, सेग्रीगेशन करना, स्टोरेज करना, है ना, उसके बाद में उसकी प्रोसेसिंग करना, disposal of municipal solid waste, कहीं भी गंदगी में, स्वच्छता अभियान इसका एक उदाहरण है कि भाई कम से कम इसके बाद या उससे लर्निंग लेके आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट को लेकर 2000 उसी टाइम में नॉइस पोल्यूशन को, ध्वनि, देखो ना हमने वाटर पोल्यूशन देख लिया, एयर पोल्यूशन देख लिया, अब हम नॉइस पोल्यूशन की तरफ आ गए। हमने इंडस्ट्रियल से संबंधित देखा कि भाई कैसे एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट की व्यवस्था की गई। तो नॉइस पोल्यूशन में ध्वनि प्रदूषण को लेकर आप यहाँ पर बात कर सकते हैं। तो नॉइस पोल्यूशन से भी संबंधित हमारे पास एक कंटेंट की अवेलेबिलिटी, भाई there is an act. Mains में आंसर राइटिंग में ध्यान रखना, इतना कम टाइम होता है कि ऐसे इस तरह का कंटेंट भी इतना ज़्यादा काम आएगा आपको, एटलीस्ट याद रहेगा कि भाई किसमें क्या क्या चीज़ें हैं। इसके बाद में ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस को लेकर हमने जो है कुछ रूल्स बनाए कि जो ऐसे गैसेस या ऐसी जो गैस हैं जिनका इस्तेमाल करने से ओजोन में डिप्लीशन हो रहा है, उसको लेकर भारत ने जो है 2000 में सबसे पहले रूल्स बनाए और फिर आगे जाकर रिवाइज भी होते गए 2001, 2003, 4, 5 में, ठीक है। इसके बाद में एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट बनाया। अब देखो एनर्जी कंजर्वेशन क्यों, क्योंकि अब हम समझ में आने लगा था कि अब जो है कोयला की खपत बहुत हो रही है, फॉसिल फ्यूल की समस्याएं बढ़ रही हैं, तो फिर तो इससे थोड़ा सा ऊर्जा का संरक्षण हमें करना पड़ेगा। तो एनर्जी इट मीन्स दैट कि ओवरऑल यदि हम लोग देखें तो कभी आप एग्जाम्पल में देता हूं आपको जैसे कोई भी आप रेफ्रिजरेटर या कोई भी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक आइटम लेने जाते हो तो उसमें स्टार रेटिंग्स होती हैं, तो वो स्टार रेटिंग्स क्या दिखा रही होती हैं कि कितना एनर्जी एफिशिएंट है। तो मतलब आप एक तरफ बात करते हैं कि बिजली बचाओ बिजली बचाओ, लेकिन डिवाइस भी तो ऐसे बनाओ जो बिजली की खपत कम करे। तो एनर्जी एफिशिएंसी के तहत अब हमने थोड़ी रिसर्च डेवलपमेंट पे बात की कि भाई कैसे भी अब हम लोगों को जो है ऐसे इक्विपमेंट्स, ऐसे स्टैंडर्ड इक्विपमेंट्स बनाने पड़ेंगे, उनका एक स्टैंडर्ड रखना पड़ेगा कि कितना जो है ये एनर्जी की खपत करेगा, ताकि हम लोग एनर्जी का कंजर्वेशन करने लगे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद 2001 में हम लोग फिर बैटरी का मैनेजमेंट और हैंडलिंग, क्योंकि ये क्या है प्रॉब्लम यही है कि बैटरीज बन तो रही थी लेकिन उसका सेफ डिस्पोजल नहीं हो रहा था, रिसाइकलिंग प्रॉपर नहीं हो रही थी। तो उसके बाद में मैन्युफैक्चर क्या बना रहा है, इंपोर्टर कंज्यूमर, उनके बीच में तो बैटरी से संबंधित जो है एक मैनेजमेंट हैंडलिंग रूल्स की व्यवस्था की गई। इसके बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट अगले सालों में 2002 में the most important act biodiversity act. अब जैव विविधता की बातें थी, आपने सर एनवायरनमेंट की बात कर ली, आपने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन की बात कर ली, जी हाँ, लेकिन अब समय जो था वो किसका था, अब समय था बायोडाइवर्सिटी पे ध्यान देने का। तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट के बारे में यदि हम बात करें तो ओवरऑल जो जैव विविधता है उसको हमें संभालना था। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी बोर्ड्स का गठन किया गया, मैनेजमेंट कमिटीज जो हैं वो नॉर्मली बनाई गई। ठीक है, तो इसमें ये जो बायोडाइवर्सिटी एक्ट के बारे में बात कर रहा हूं मैं, इसके बारे में बात कर रहा हूं कि याद रखना बायोलॉजिकल जो भी रिसोर्सेज थे, ठीक है, या आप कह सकते हो कि उदाहरण के तौर पे कोई देश है, अब कोई हमें मान लीजिए उदाहरण के मा, मान लेते हैं कि कोई देश में आ, कोई भी नेचुरल ऐसी चीज़ें हैं, या आप कह सकते हो कि जो जैव विविधता वाली हैं या जीवों की हैं, एक तरह से आप ऐसा भी कह सकते हो कि जो नेचुरल चीज़ है, यदि वो किसी देश में है तो वो सबका अधिकार है सर उसमें। ठीक है, तो क्या नेचुरल चीज़ें, बायोलॉजिकल जो डाइवर्सिटी है वो सबके लिए अवेलेबल है कि नहीं देश में, इक्वल शेयरिंग हो रही है कि नहीं, ये भी तो एक एस्पेक्ट है इसका। ठीक है, तो कई बार ऐसा होता है कि नहीं तो कोई मान लीजिए उदाहरण के तौर पे किसी ने कोई बेहतर टेक्नोलॉजी यूज़ करी किसी राज्य ने और वही यूज़ करके और वही बढ़ गया और बाकी सब पे ध्यान नहीं दिया, या पर्टिकुलर किसी वर्ग पे ही फोकस किया, ट्राइब्स रह गए, तो ये गलत है। तो जो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को संभालना भी, उसका यूज़ भी करना सही ढंग से और सब लोगों तक पहुंच भी जाए, ये चीज़ों का ध्यान रखना है। ठीक है, फिर दोबारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जो है थोड़ा बहुत अमेंडमेंट होता है, और उस समय ये था कि जो पेनल्टीज और पनिशमेंट थे और उनको बेहतर कर दिया गया, ठीक है, और ज़्यादा सख्त कर दिया गया। फिर उसके बाद में फिर से 2006 में wild life protection act amendment हुआ है, जिसमें आप कह सकते हो कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी जो है इसका सेम डे पर, मतलब 2006 की बात है, टाइगर की बात आने लगी थी अब, क्योंकि टाइगर अभी तक हम सिर्फ उसको क्या देख रहे थे कि भाई वाइल्ड लाइफ के तहत है ये, या आप कह सकते हो कि एक वन्य जीव है, बट आपको आज याद रखना पड़ेगा कि टाइगर की स्थिति अलग है सर। तो टाइगर को भी ध्यान रखने के लिए हमने एक कंजर्वेशन अथॉरिटी बनाई, टाइगर टास्क फोर्स का निर्माण करा, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत करी धीरे धीरे। जी हाँ, मतलब in the sense project tiger की शुरुआत को आप ये कह सकते हो कि उससे संबंधित नॉर्मली यदि हम लोग बात करें तो टाइगर, क्योंकि बिना अथॉरिटी के नॉर्मली आप लोग देखोगे तो बिना अथॉरिटी के कैसे चीजें संभलने वाली थी, तो क्यों ना अब एक समय था कि अथॉरिटी जो है उसका डेवलपमेंट प्रॉपर किया जाए। तो कल को ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि भैया ये अथॉरिटी किसके तहत बनाई गई, ये अथॉरिटी जो है, या आप ऐसा सवाल भी आ सकता है कि किस साल में किस कब की बात कर रहा है, तो एटलीस्ट अपने को याद रहे, ठीक है। तो अब क्योंकि प्रोजेक्ट टाइगर तो चला आ रहा था कि भाई 1973 की बात चल रही है, लेकिन आप समझिए इस बात को कि एक्ट के साथ तो आपने सब कुछ कर लिया, लेकिन उस अथॉरिटी वाला जो पार्ट जो मिसिंग था उस चीज को हम लोग आप कह सकते हो कि कमी उसकी पूरी कर दी गई। साथ ही साथ आप ये कह सकते हो कि crime control bureau, the most important part, इसको कैसे भूल सकते हो आप। तो क्राइम कंट्रोल ब्यूरो को जो है आप इस चीज को भी ध्यान रखना, क्योंकि नाम से समझ में आ रहा है कि कई बार ऐसे जीव जंतुओं के क्राइम के तहत जो है अपने आप में बड़ी जो स्थिति है वो गंभीर हो जाती है। बहुत सारे जीव जंतुओं को जो है उनके स्टेटस चेंज हो गए, क्रिटिकली इंडेंजर्ड तक पहुंच गए, तो वो सारी चीज़ें ना हो, वो कई बार क्राइम के तहत ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो उन सब चीज़ों पर रुकावट के लिए आप ये कह सकते हो कि कम हो, ये सब इन सारी चीज़ों के लिए हम कह सकते हैं कि हमने क्राइम कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना करी। उसके बाद ताकि हम फाइट कर सकें क्राइम्स को, और साथ ही साथ नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को भी याद रखना, इसका जो टाइम है, इसकी जो अवेलेबिलिटी है वो थोड़ा सा आप लोग ऑब्जर्व करें, ठीक है। होप कि यहाँ तक क्लियर हो गई। कल को ये बोले आपसे कि आ, इसका जो मंत्रालय तो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट वगैरह को भी याद रखना, ठीक है। सो 2005 और 2006 ये वो वाला टाइम याद रखना इनके लिए, ये वाला एक ऑब्जर्वेशन वाला टाइम आप लोग याद रख सकते हो। Now coming to the next part, अब फॉरेस्ट वगैरह का तो सब चल रहा था, ये सारी चीजें हम लोगों ने देखी। अब शेड्यूल ट्राइब्स पर भी थोड़ा सा जो है समय आ गया था कि उन पर भी तो उनके अधिकारों की भी बात करें, या जो ऑलरेडी लोग वहां पर रह रहे हैं। तो 2006 में रिकॉग्निशन ऑफ फॉरेस्ट एक्ट अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी जो क्षेत्र थे, या वहां पर मतलब वन के जो अधिकार हैं, या जो आप कह सकते हो कि फॉरेस्ट राइट है, उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए हमने एक शेड्यूल ट्राइब और other traditional forest dwellers recognition of forest right act की स्थापना करी थी, ठीक है। इसमें बेसिक चीज़ है कि जो ह्यूमन राइट्स है उसको कंजर्व करने की बात थी। 2008 में आते हैं कि ओवरऑल अब क्लाइमेट चेंज में हम बोल रहे थे कि एनर्जी एफिशिएंसी को थोड़ा सा बढ़ाया जाए, ठीक है। तो क्लाइमेट चेंज को लेकर भारत ने क्या किया, क्योंकि अब तक क्योटो प्रोटोकॉल वगैरह भी लागू होने वाले थे ग्लोबल लेवल में, तो भारत में कभी क्लाइमेट चेंज को लेकर यदि सबसे बड़ी यदि बात की जाए कि क्या स्थापना हुई शुरुआत में, तो दिस इज द टाइम. 2008 के बाद की ये कहानी है, national action plan on climate change, this is the most important part. National action plan मतलब आप कह सकते हो जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना।
कि क्लाइमेट चेंज पर यदि हमें या क्लाइमेट चेंज से बाहर निकलना है तो या क्लाइमेट चेंज से फाइट करना है तो हमें बहुत सारे सेक्टर्स पे काम करना पड़ेगा। और इसीलिए ये नेशनल एक्शन प्लान लाया गया जिसमें सोलर एनर्जी को बढ़ावा दिया गया। अब सोलर एनर्जी वाले आपने चलो ठीक है बिजली अच्छे उत्पादन कर ली बिना कोयले की, लेकिन लाइट तो घर में वही पता लगे सूर्या का लगा है, वही पचास वाट का, और लाइट उतना ही दे रहा है, तो भाई उसको चेंज करो, एनर्जी एफिशिएंसी वाले डिवाइसेस लाओ, ठीक है। ओवरऑल जो सस्टेनेबल हैबिटेट बनाओ ताकि मतलब ग्रीन एनर्जी का जहाँ इस्तेमाल हो, पानी पर काम किया गया, हिमालयन इकोसिस्टम को बेहतर किया गया, जाने की व्यवस्था की गई, ठीक है, एग्रीकल्चर को व्यवस्था सही की गई, साथ में क्लाइमेट चेंज का ये नॉलेज कभी खत्म ना हो, चलता रहे, और साथ में और रिसर्च डेवलपमेंट होता रहे। तो ये एक एक्शन ऐसा प्लान जो है आठ से नौ ऐसी जगहों पे अलग अलग फील्ड्स में काम हुआ, ठीक है। तो ये जो टाइम था इसको भी अपने को याद रखना दो हज़ार आठ। इसके बाद में दो हज़ार दस में हम आते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट, हरित न्यायाधिकरण। अब आपने देखा होगा अक्सर कि कई बार सरकार भी आ जाती है लेकिन फिर न्यायिक व्यवस्था को बीच में आना पड़ा, क्योंकि कई बार हम देख सकते हैं कि इन्वायरमेंट का बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो एनजीटी एनजीटी हम करते हैं वही वाला है। तो दो हज़ार दस की आप कह सकते हो कि नाइनटीन नाइंटी फाइव का जो एक्ट था आप कह सकते हैं उसमें ये थोड़ा सा बदलाव आया था। ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो हमने बताया था आपसे कि न्यायाधिकरण न्यायिक व्यवस्था जो थी उसके लिए ये नाइनटीन नाइंटी फाइव का जो है इसमें फिर थोड़े बहुत ऐसे अमेंडमेंट किए गए थे, ठीक है। होप कि आपको मेरी बात समझ आ रही होगी। चलिए, तो ये राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम के बारे में हम बात कर रहे थे। अब इसमें जो है बेसिक कहानी ये थी कि थोड़े बहुत नॉर्मली जो पावर थे उसको हम आ, बढ़ाने की तो बात थी, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे लिखी होगी, it can not hear anything under the wild life protection act और द इंडियन फॉरेस्ट एक्ट। ये कई बार याद रखना कि पावर तो है लेकिन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट और इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के तहत कुछ चीज़ों पे जो है इनका थोड़ा सा पावर्स थोड़े वाइड इतने देखे नहीं जाते, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान रखना। उसके बाद में छः महीनों के अंतर्गत जो है जो केसेस हैं वो डिस्पोजिंग वाली जो बात थी इसमें ये लेके बात थी, लेकिन ठीक है जो मेन था अपने को याद रखना है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट की बात है। इज देयर एनी अमेंडमेंट, कोई अमेंडमेंट हुआ है तो भी याद रख सकते हैं। अब बात आने लगी थी कि एक नया तरीका का वेस्ट जनरेट होने लगा था सर, ई वेस्ट अपने आप में आप कह सकते हो। तो फिर ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल की व्यवस्था की गई कि भैया प्रॉपर, क्योंकि इंडिया एक ऐसा देश था कि आपको पता नहीं ऐसे बहुत सारे पोरस पोर्ट हैं कि ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो यूज होते हैं बाहर के विदेशों में और यहाँ आ जाते हैं डंप होने, तो न तो कोई प्रॉपर रिसाइकलिंग की व्यवस्था कुछ नहीं। तो इसके लिए पूरे मैनेजमेंट रूल्स आए कि भाई आ, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में जो भी लोग शामिल हैं बनाने में, उनको उनके लिए एक जिम्मेदारी दी गई है कि आप ई वेस्ट को बेहतर ढंग से जो है आ, मान के चलिए कि रिसाइकल की स्थिति में लेके आएँ या टेक बैक मैकेनिज्म बनाएं कि वापस ले लो योजना वाली बात। तो दो हज़ार सोलह में फिर आगे जाके अमेंड हुए, फिर और आगे जब ये अमेंड हुए इट मीन दैट इसमें और बेहतर स्थिति कराते गए। अब ई वेस्ट में भी ये चीज़ थी कि रिसाइकलिंग वगैरह बेहतर इनफॉर्मल सेक्टर से ना हो, फॉर्मल सेक्टर से हो, तो हमारे पास एक ई मैनेजमेंट रूल की व्यवस्था भी थी। इस चीज़ को भी जो है थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने को, ठीक है। इसके बाद में जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे तो अगला है, अब मंत्रालय का थोड़ा सा जो है एक तरह से आप नॉर्मली ऑब्जर्वेशन करें तो एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा आगे आ गए। ये 2014 के बारे में बात करेंगे। Ministry of environment and forest जो है रीनेम हुआ क्योंकि इसमें एक शब्द जुड़ गया था क्लाइमेट चेंज, तो ये 2014 की बात है जो कि आप लोग ध्यान दे सकते हैं, ये भी एक स्टेटमेंट में आ सकता है। फिर 2016 में हमने कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड एक्ट बनाया, मतलब हम जो वन रोपण से संबंधित जो भी कंपनसेशन दे सकते हैं, वन रोपण निधि, मतलब टू एक तरह से आप कह सकते हो प्रमोट द एफॉरेस्टेशन, वन को और बेहतर करने की व्यवस्था थी। मतलब इसमें हम लोगों ने देखा कि ओवरऑल जो फॉरेस्ट लैंड है या जो भी नॉन फॉरेस्ट यूज़ है उनको हम लोग कहीं भी या प्राइवेट लैंड्स को भी हम लोग किस तरह से बेहतर स्थिति ला सकें, या आप ऐसा कह सकते हो कि फॉरेस्ट एरियाज़ को और बेहतर ठीक कर सकें, हम लोग नए फॉरेस्ट का डेवलपमेंट कर सकें, जो भी डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंड है उनको बेहतर कर सकें। तो उससे संबंधित एक फंड एक्ट की बात थी। जी हाँ, तो एक तो ये बात, दूसरी बात आप ये भी कह सकते हो ना इसमें कि कल को आप मान लीजिए कि कोई फॉरेस्ट एरिया को नॉन फॉरेस्टेड लैंड में लेके आ रहे हैं, मतलब कोई डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको पे भी करना पड़ेगा, कंपनसेशन देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी थोड़ी सी आपको जो है ध्यान रखना है, कंपनसेशन वाली कहानी है, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है, when a forest land is diverted from non forest land use, तो आपको पे करना पड़ेगा उस चीज़ का। तो इससे थोड़ी सी रोकथाम हो जाए और क्या। अब प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट, मतलब ई वेस्ट के बाद अब प्लास्टिक वेस्ट की बात आई, उसके पहले एक सॉलिड वेस्ट वाला, वाला था, तो वो भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स में भी हम लोगों को याद रखना है कि जो 40 से 50 माइक्रोन की जो थिकनेस से संबंधित थी, या आप कह सकते हो कि एक प्रॉपर एक प्लास्टिक बैग्स के लिए थिकनेस डिसाइड कर दी गई कि भाई इससे ज़्यादा जो है आ, मैं ज़्यादा थिकनेस वाली प्लास्टिक्स जो हैं वो कैरी बैग्स, क्योंकि फिर क्या रिसाइकलिंग वगैरह में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक आइटम्स जो हैं या low utility high littering potential जो है उनको सब धीरे धीरे कमी करना था। तो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट जो है 2016 की बात हम लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में है next one regulation lead content, ये भी पोल्यूटेंट है सर बहुत ज़्यादा। तो जो भी हाउस होल्ड या डेकोरेटिव आइटम्स में पेंट वगैरह में लेड का यूज़ होता था, क्योंकि ये समय आ गया था जब पेट्रोल डीजल से भी लेड वगैरह को कम करना था, तो क्योंकि कई बार ये कार्सोजेनिक हो जाता है बहुत, तो उसके लिए हमने 2016 में एक रेगुलेशन बनाया। फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स फिर आए सर, ठोस अवशिष्ट प्रबंधन नियम फिर आए, मतलब जो म्यूनसिपल सॉलिड वेस्ट था उसको एक तरह से रिप्लेस कर दिया गया। तो ये एक यहाँ से प्रीलिम से क्वेश्चन बन सकता है कि किसने किसको रिप्लेस करा, ठीक है। फिर वेटलैंड पे काम आया जो अभी हम देख रहे थे 2017 में, मतलब अभी 75 लास्ट ईयर जब हुए थे 75 वर्ष, तो उसमें आ, हमने कितने सारे वेटलैंड देखे। तो वैसे ही वेटलैंड का कंजर्वेशन आर्द्र भूमि को भी जो बेहतर करने के लिए 2017 में एक नियम बनाया गया, तो आप लोग इस चीज़ को भी याद रख सकते हो। फिर 2022 में आते हैं हम लोग, तो बाईस में फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल पे फिर काम हुआ। जी हाँ, इसमें हमने क्या देखा कि पहले हमने देखा कि जो दो, दो, 1980 की कहानी थी, अब 2022 में नए थोड़े से आ गए। इसमें यह था कि जो private developers to cut the forest without the consent of the inhabitants, मतलब सीधी सी कहानी थी, थोड़ा सा प्राइवेट प्लेयर का रोल बढ़ा दिया गया। मतलब ये थोड़ा कई बार क्या होता है ना कि गवर्नमेंट की अप्रोच भी ऐसी होती है कि क्या किस डेवलपमेंट की तरफ जाना है। इसमें जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है उसका कुछ वायलेशन थोड़ा सा लोगों का मानना है, तो एक रूल्स में थोड़ा सा परिवर्तन आया था कि प्राइवेट जो डेवलपर्स हैं उनका भी एक तरह से रोल यहाँ पर आ गया था। तो उससे संबंधित कुछ कंजर्वेशन जो रूल्स जिसको आप कह सकते हो वो बदले गए। 2022 में फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में आपने देखा कि थोड़े बहुत नए शेड्यूल्स ऐड करे गए, ऐड मतलब कम करके, और जो साइट्स था जो इंडेंजर्ड स्पीशीज़ के जो ट्रेड वगैरह से रोकने के लिए कन्वेंशन जो बना है उसका भी यहाँ पर स्पीशीज़, मतलब आपने 2000 इसका तो मैंने वीडियो बनाया हुआ है, नए शेड्यूल्स को मतलब छः शेड्यूल थे तो उसको थोड़े से कम करके अलग अलग स्पीशीज़ में पेनाल्टीज़ को और थोड़ा सा टफ कर दिया गया। तो वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्शन में ये फिर से आप देखते हैं कि अमेंडमेंट किया गया। फिर उसके बाद में तीसरा संशोधन आपको एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन में भी देखने को मिलेगा, ताकि मेन हम ये कह सकते हैं कि जो एनवायरमेंटल पोल्यूशन है, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस हैं, उसको हम बेहतर बढ़ा सकें, स्पेशली कैल्सिनाइड जो पेट्रोलियम कोक यूनिट्स हैं उससे रिलेटेड है ये, एक प्रॉपर ऑपरेशन उनका ठीक करने के लिए। फिर उसके बाद में माइनिंग को लेकर जो है एक नया 2023 में अभी हमें देखने को मिलता है। और एक चीज़ और अभी मैंने रिसेंट current affairs में भी बताई थी आपको कि कुछ जो न्यूक्लियर या कुछ एक तरह से आप कह सकते हो कि ऐसे मिनरल्स जिनको छः ऐसे मिनरल्स की लिस्ट भी बताई थी मैंने, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि प्राइवेट प्लेयर्स का भी अब थोड़ा सा रोल जो है उसमें आने वाला है। तो उसमें इस बिल की तरफ यदि हम लोग देखें तो एक प्रोडक्शन लीज जो है प्राइवेट सेक्टर को दे सकते हैं, only auction by competitive bidding. जी हाँ, और इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी की बात थी कि भाई कोई नॉन डिस्क्रिशनरी कोई ऐसी प्रोसेस ना हो, ट्रांसपेरेंसी बढ़े थोड़ी सी, क्योंकि कई बार इन्वायरमेंट में फिर वही दिक्कत आती है, माइनिंग वगैरह जो अनकंट्रोल्ड होती हैं। तो तो इस तरह की स्थिति हमने देखा कि काफ़ी एक पूरी ग्रोथ ओवरऑल आप कह सकते हो। और अब ये कह सकते हैं कि इन छिहत्तर साल की आज़ादी के उसमें एक बात तो हम कह सकते हैं कि जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, स्वच्छ भारत मिशन है, ऐसे कुछ ऐसे मिशंस याद रख सकते हैं आप जिसमें भारत ने बहुत बड़े बदलाव देखे हैं, ठीक है। और ग्लोबल लेवल पे जो यूएनएफ ट्रिपल सी में भारत का योगदान, ठीक है, क्योटो प्रोटोकॉल हो, चाहे पेरिस एग्रीमेंट्स में अभी हम लोगों ने जितने नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन की बात करके आए हैं, तो ये सारी चीज़ें आई यू सी एन में का जो सपोर्ट करना या पेरिस एग्रीमेंट की जो कहानी है, उससे इनडायरेक्टली इन्वायरमेंट में हमेशा हमारी बात है कि ये भी एक पर्यावरण संरक्षण या पर्यावरण की जो समस्या है उससे हमें आज़ादी लेने का समय है। होप कि ये मेरा वीडियो आपको समझ आया होगा, पसंद आया होगा। मुझे पता है थोड़ा सा एग्जॉस्टिव है, बट बिलीव मी ये आपको हमेशा काम आएगा। शेयर करें, थैंक यू सो मच. और साथ ही साथ डिस्काउंट कोड आप इस्तेमाल कर लीजिएगा S G Y T one zero. Thank you so much.